आइए जानते हैं आज के प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। उससे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। 15 मार्च से पहले मालदीव से अपने सैनिक हटाए भारत, राष्ट्रपति मुइज्जू ने दिखाए तेवर। बीजेपी के लिए मणिपुर भारत का हिस्सा नहीं, बोले राहुल गांधी। अफसोस होता है ये वो कांग्रेस नहीं, शिवसेना में क्यों शामिल हुए मिलिंद देवरा। मशहूर शायर मुनव्वर राना का दिल का दौरा पड़ने से निधन, लखनऊ में ली अंतिम सांस। इंडिगो पायलट को मुक्का मारकर बोला यात्री चलाना है तो चला वरना नीचे उतार। हूती विद्रोहियों ने दागी anti ship cruise missile, America ने जवाबी एक्शन में मार गिराया। हमास ने इजरायली बंधकों को एक और वीडियो किया रिलीज, कहा जल्द होगा इनके भाग्य का फैसला। विदेशों से चल रहे क्रिप्टो एक्सचेंज पर बैन, वित्त मंत्रालय ने लिया सख्त एक्शन। महेश बाबू की गुंटूर कारम के दूसरे दिन की कमाई में कितनी गिरावट आई। और पहले विराट कोहली के छुए पैर, फिर लगाया गले, मैदान में घुसने वाले फैन को इंदौर पुलिस ने किया गिरफ्तार। मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू ने एक बार फिर तेवर दिखाई है। चीन से लौटते ही मुइज्जू ने कह दिया है कि भारत 15 मार्च से पहले मालदीव से अपने सैनिकों को हटा ले। इससे पहले उन्होंने बिना किसी का नाम लिए कहा था कि हमें बुली करने का लाइसेंस किसी के पास नहीं है। बीते कई सालों से मालदीव में भारत की सेना की एक छोटी टुकड़ी वहां तैनात है। मालदीव की पिछली सरकार के आग्रह पर भारत सरकार ने अपने सैनिकों को वहां तैनात किया था। समुद्री सुरक्षा और आपदा राहत कार्यों में मदद के लिए भारतीय सेना की एक टुकड़ी को मालदीव में तैनात किया गया है। पिछले साल नवंबर में मालदीव के राष्ट्रपति कार्यालय की ओर से जारी बयान में कहा गया था कि उनके देश को उम्मीद है कि भारत लोगों की लोकतांत्रिक इच्छा का सम्मान करेगा। भारत जोड़ो न्याय यात्रा की शुरुआत रविवार को मणिपुर से की गई है। इस मौके पर यात्रा को संबोधित करते हुए कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने पीएम मोदी, बीजेपी और केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि आज तक भारत के प्रधानमंत्री को मणिपुर जाने का समय नहीं मिला। राहुल गांधी ने कहा है कि मोदी जी, बीजेपी, आरएसएस के लिए शायद मणिपुर भारत का हिस्सा नहीं है। मणिपुर में कांग्रेस नेताओं की फ्लाइट लेट हो गई, इसके लिए राहुल गांधी ने मंच से माफी भी मांगी। यात्रा शुरू किए जाने के मौके पर राहुल गांधी ने लोगों को संबोधित किया और कहा कि 29 जून के बाद से मणिपुर में शासन का पूरा बुनियादी ढांचा ध्वस्त हो गया है। पूरे राज्य में नफरत फैल गई है। उन्होंने पीएम मोदी और केंद्र सरकार पर भी निशाना साधा और कहा कि आज तक भारत के प्रधानमंत्री को मणिपुर जाने का समय नहीं मिला। राहुल गांधी ने आगे कहा है कि मोदी जी, बीजेपी, आरएसएस के लिए शायद मणिपुर भारत का हिस्सा नहीं है।
पूर्व केंद्रीय मंत्री मिलिंद देवरा रविवार को शिवसेना शिंदे गुट में शामिल हो गए। वह महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की मौजूदगी में पार्टी में शामिल हुए हैं। इस दौरान शिंदे ने उन्हें भगवा झंडा भी भेंट किया। मिलिंद देवरा ने शिवसेना में शामिल होने के बाद कहा कि यह मेरे लिए बहुत भावुक दिन है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि एकनाथ शिंदे जी के नेतृत्व में पार्टी में शामिल होने के लिए कांग्रेस के साथ अपने 55 सालों के साथ को छोड़ दूँगा। शिवसेना ज्वाइन करने के बाद मिलिंद देवरा ने एक ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने तफसील से अपने कांग्रेस छोड़ने के कारणों को बताया है। देवरा ने सीधे तौर पर मतदाताओं को संबोधित करते हुए चिट्ठी लिखी है और उसे एक्स पर पोस्ट किया है। इस चिट्ठी में देवरा ने कहा है कि 2024 और 2019 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की हार के बाद मैंने हमेशा बड़े सुधारों और जवाबदेही की बात की। 2019 के बाद 2019 के चुनाव में हमारी पार्टी की हार के लिए मैंने मुंबई कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया। भले ही मुझे चुनाव से सिर्फ एक महीने पहले ही इस पद नियुक्त किया गया था। मेरा मानना है कि अगर मैं त्याग कर सकता हूं तो मुझे इसे मांगने का भी अधिकार है। आज एक मकबूल आवाज शांत हो गई। मां पर कई रचनाएं लिखने वाले मशहूर शायर मुनव्वर राना का देर रात कार्डियक अरेस्ट से निधन हो गया। वह कई दिनों से बीमार थे। उनका लखनऊ के पीजीआई में इलाज चल रहा था। उन्हें 9 जनवरी को तबीयत बिगड़ने के बाद आईसीयू में भर्ती कराया गया था। राना ने इकहत्तर साल की उम्र में अपनी अंतिम सांस ली है। मुनव्वर को किडनी और हार्ट संबंधित कई समस्याएं थी। पीटीआई के मुताबिक मुनव्वर राना की बेटी सुमैया ने बताया कि उनके पिता का रविवार देर रात अस्पताल में निधन हो गया। सोमवार को उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। मुनव्वर के परिवार में उनकी पत्नी, चार बेटियां और एक बेटा है। राना के बेटे तरवेज ने बताया कि बीमारी के कारण वह 14-15 दिनों से अस्पताल में भर्ती थे। उन्हें पहले लखनऊ के मेदांता और फिर एसजीपीजीआई में भर्ती कराया गया था, जहां उन्होंने रविवार देर रात करीब 11 बजे अंतिम सांस ली है। इंडिगो एयरलाइंस के विमान की उड़ान में देरी होने पर एक यात्री ने फ्लाइट के पायलट को मुक्का जड़ दिया। Social Media पर इस घटना से जुड़ा एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें इंडिगो एयरलाइंस की फ्लाइट की उड़ान में देरी होने के बाद एक यात्री ने पायलट पर हमला कर दिया। इस दौरान यात्री ने कहा कि चलाना है तो चला, वरना नीचे उतार। इंडिगो फ्लाइट में सवार एक यात्री ने विमान के कैप्टन को उस समय मुक्का मार दिया जब वह उड़ान में देरी के संबंध में घोषणा कर रहे थे। वीडियो के Social Media पर वायरल होने के बाद अब लोग उस यात्री के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। उड़ान को लेकर समय से अनाउंसमेंट नहीं होने पर यात्री नाराज था।
नवंबर 2023 से लाल सागर में अंतर्राष्ट्रीय मालवाहक जहाजों को निशाना बना रहे हूती विद्रोहियों के यमन स्थित ठिकानों पर अमेरिका और ब्रिटेन ने हवाई हमले किए हैं। इन हमलों के बाद बौखलाए हूती विद्रोहियों ने अब अमेरिकी ठिकानों को निशाना बनाने की कोशिश की है। यूएस सेंट्रल कमान ने रविवार को एक बयान जारी करते हुए कहा कि अमेरिकी लड़ाकू विमान ने हूतियों द्वारा दागी गई एक एंटी शिप क्रूज मिसाइल को मार गिराया है। इस मिसाइल को यमन के ईरानी समर्थित हूती विद्रोहियों द्वारा यूएसएस लाबुन की ओर दागा गया था। इजराइल और हमास में जारी युद्ध के बीच रविवार को हमास की तरफ से एक वीडियो जारी किया गया, जिसमें तीन इजरायली बंधक दिख रहे हैं। इस वीडियो में बंधक अपनी सरकार से फिलिस्तीनी इस्लामी समूह हमास के खिलाफ हमले को रोकने और उनकी रिहाई का आग्रह करते हुए नजर आ रहे हैं। इजराइल और हमास के बीच युद्ध के 100 दिन पूरे हो चुके हैं। इस वीडियो में 26 वर्षीय नोआ अड़गमानी और 38 वर्षीय इताही सिवरस्की दिख रहे हैं। सैंतीस सेकंड का वीडियो के अंत में हमास के लोग कहते हैं, कल हम आपको इनके भाग्य के बारे में सूचित करेंगे। इससे पहले रविवार को हमास ने कहा था कि इजरायली बलों द्वारा गाजा पर गोला गाजा पर गोलाबारी के कारण कुछ बंधकों से उसका संपर्क टूट गया है और शायद इसमें उसकी मौत हो गई होगी। युद्ध की शुरुआत में हमास ने इजरायली सैन्य हमलों के जवाब में बंधकों को मार डालने की भी धमकी दी थी। अमेरिकी में भले ही बिटकॉइन में एक्सचेंज ट्रेड्स फंड्स की मंजूरी मिल गई हो, मगर भारत सरकार का मूड बिल्कुल अलग है। सरकार ने आखिरकार विदेशों में चल रहे क्रिप्टो एक्सचेंज पर सख्त एक्शन ले लिया है। अब भारत में बाइनेंस, कुकॉइन और ओकेएक्स जैसे क्रिप्टो प्लेटफॉर्म की वेबसाइट पर बैन लगा दिया गया है। सरकार का आरोप है कि ये क्रिप्टो प्लेटफॉर्म मनी लॉन्ड्रिंग के कानूनों का पालन किए बिना भारत में कामकाज कर रहे हैं। इससे भारत सरकार को लगभग तीन हजार करोड़ रुपए का नुकसान हर साल हो रहा है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांत दास ने गुरुवार को ऐसे कार्रवाई के संकेत दिए थे। महेश बाबू की फिल्म को साल 2024 की पहली सबसे बड़ी ओपनिंग मिली। ट्रेंड रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया था कि फिल्म पहले दिन 40 से 50 करोड़ के बीच खुलेगी। फिल्म ने करीब बावन करोड़ रुपए का ग्रास कलेक्शन किया। ट्रेंड वेबसाइट की माने तो गुंटूर कारम के ओपनिंग डे का नेट कलेक्शन इकतालीस दशमलव तीन करोड़ रुपए था। हालाँकि दूसरे ही दिन ने झट से वक्त, जज्बात और हालात सब बदल दिए। फिल्म की कमाई में करीब सड़सठ प्रतिशत की भारी गिरावट देखने को मिली है। भारत और अफगानिस्तान के बीच इंदौर के होलकर स्टेडियम में तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का दूसरा मुकाबला खेला गया। भारतीय टीम ने इस मैच में छह विकेट से जीत दर्ज की और सीरीज में दो शून्य की अजय बढ़त बना ली। हालाँकि इस मैच में भारत की जीत से ज्यादा चर्चा विराट कोहली की एक फैन की हो रही है। दरअसल इंदौर में खेले गए दूसरे टी ट्वेंटी में विराट कोहली जब बाउंड्री पर फील्डिंग कर रहे थे तो उनके एक फैन ने हद ही पार कर दिया। रविवार को खेले गए इस मैच के दौरान सुरक्षा व्यवस्था को धता बताते हुए कोहली का एक फैन मैदान में घुस गया। इस फैन ने पहले कोहली के पैर छुए और फिर उन्हें गले लगाया। हालांकि तुरंत ही सुरक्षा अधिकारियों ने इस फैन को पकड़ लिया और मैदान के बाहर निकाल दिया।